दोस्तों, जून का महीना चल रहा है और गर्मियाँ अपने चरम पर हैं। गुलाब का पौधा सर्दियों में जितनी अच्छी फ्लावरिंग करता है और जितना अच्छा देखने में खूबसूरत होता है, गर्मी झेलना उसके लिए उतना ही ज़्यादा कठिन होता है, क्योंकि गुलाब का पौधा सर्दियों वाला सर्द मानसून का पौधा है और गर्मी झेल नहीं पाता है, फिर भी सर्वाइव करता है। तो मई जून में गुलाब की कुछ एडिशनल केयर करनी पड़ती है, जिससे कि हम अपने पौधे को मानसून सीजन तक सेफ रख सकें, बचा सकें, जिससे ये मानसून सीजन से ग्रोथ स्टार्ट करे और पूरे वसंत ऋतु तक पौधा जो है फ्लावरिंग करती रहे। तो इसको कैसे बचाना है, क्या इसकी स्पेशल केयर करनी है, कुछ पाँच ज़रूरी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा जो कि अगर आप फॉलो करते हैं तो आपका पौधा आने वाले मानसून सीजन के पहले तक एकदम हरा भरा रहेगा और मानसून सीजन स्टार्ट होने के तुरंत बाद से इसमें नई ग्रोथ और नई कलियां आपको दिखनी शुरू हो जाएंगी। तो बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, जिसमें पहला है गुलाब के पौधे को गर्मियों में एकदम से आप शेडेड प्लेस में रखिए, डायरेक्ट सनलाइट इस पर नहीं पड़नी चाहिए। ऐसी जगह ढूंढिए जहाँ पे हवा आस पास होती रहे पर डायरेक्ट सनलाइट ना पड़े। अगर आपके पास शेडेड प्लेस नहीं है तो आप इसको किसी बड़े पेड़ की छाया में या फिर ऐसी जगह पे रख सकते हैं जहाँ दिन की एक दो घंटे की धूप आए, उससे ज़्यादा धूप ना आए, क्योंकि अगर डायरेक्ट सनलाइट इस पर पड़ती है तो ये बिल्कुल भी धूप को, हीट को जो है बर्दाश्त नहीं कर पाता है और इसके में जो ड्राई बैक होती है, पत्तियां जलने लगती हैं, नई जो ग्रोथ होती है वो जलने लगती है, तो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पाता है। इसलिए इसे हमें धूप से बचा के रखना है। दूसरे पॉइंट पे आते हैं कि हमें इसमें इस समय कटिंग और प्रूनिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है। डेड हेडिंग हो या फिर कुछ भी हो, पौधा जैसे चल रहा है वैसे चलने दीजिए। इसमें किसी भी प्रकार की कटर की या कटिंग करना हो या प्रूनिंग करना हो, बिल्कुल भी इस समय नहीं करना है, ना ही पौधे को ट्रांसप्लांट करना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो पौधा ड्राई बैक होने लगेगा और शॉक में जाएगा। अगर ट्रांसफ़र करते हैं तो उसके बाद फिर पौधा ग्रोथ नहीं होगा। जैसे मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए यहाँ से ड्राई बैक हो रहा, अगर हम यहाँ से कट कर देंगे तो ये पूरी स्टेम ड्राई हो जाएगी, सूख जाएगी और ये स्टेम बेकार हो जाएगी। आपको बिल्कुल भी कटर यूज नहीं करना है, जिससे कि पौधे में कोई भी ड्राई बैक या वो जो सनबर्न है उसकी स्थिति पैदा ना हो। अब आ जाते हैं तीसरे पॉइंट पे, जो कि है कंपोस्टिंग। दोस्तों, अगर आप देना चाहते हैं कंपोस्ट तो लिक्विड कंपोस्ट दीजिए, चाहे वो वर्मी कंपोस्ट से बनी हुई लिक्विड कंपोस्ट हो, काउडंग कंपोस्ट से बनी हुई लिक्विड कंपोस्ट हो, क्योंकि अगर आप इस समय इसमें ड्राई कंपोस्ट देंगे मिट्टी में, जो कि बहुत हीट होती है और मिट्टी में मिलने के बाद वो और ज़्यादा हीट होगी जब वाटरिंग करेंगे, तो जो रूट्स होती हैं उन्हें वो डिस्टर्ब करती है और रूट अगर नहीं डिस्टर्ब होंगी तो पौधा अपने आप मरने लगता है। तो मिट्टी को हमें जितना हो सके उतना मॉइस्ट रखना है, हीट नहीं होने देना है, इसलिए हमें ड्राई कंपोस्ट देने से बचना है। और अगर हमें ड्राई कंपोस्ट देना है तो मैं आपको दिखाता हूँ, चाय की पत्ती या ग्रीन टी या कॉफ़ी पाउडर, ये आप दे सकते हैं।
ये देखिए दोस्तों, ये चाय की पत्ती है जो कि एक चम्मच करीब हम एक गमले में, एक पौधे में दे देंगे, जो कि नाइट्रोजन का काफ़ी रिच सोर्स होता है। और अभी ये जो मिट्टी को हीट भी नहीं, इसकी हीट बढ़ाएगा नहीं। और इसके बाद आप चाहें तो कॉफ़ी पाउडर हो या ग्रीन टी हो, आप ये तीनों में से कोई भी एक चीज़ इसको दे सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कंपोस्ट देना चाहते हैं तो जैसा मैंने पहले बताया, लिक्विड कंपोस्ट आप यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि पौधे में जो ग्रोथ है वो बनी रहेगी, न्यूट्रिएंट्स की कमी नहीं होगी और मिट्टी ज़्यादा हीट भी नहीं होगी। तो कम, इसके अलावा अगर आप पौधों को जो है इस प्रकार से देखिए, एप्सम सॉल्ट मैं आपको दिखाता हूँ, एक चम्मच एप्सम सॉल्ट का एक लीटर पानी में घोल कर आप पौधों पर स्प्रे कर दें और साथ में मिट्टी में भी दे सकते हैं। इससे क्या होता है कि जो पत्तियाँ होती हैं वो चमकदार रहेंगी, साइन करेंगी और जो पत्तियों पे जो पौधा है वो पत्तियों से ही भोजन बनाता है, तो पत्तियाँ साइन करना, पत्तियों का हेल्दी रहना बहुत ही आवश्यक है। तो इस प्रकार से एप्सम सॉल्ट को, एक चम्मच एप्सम सॉल्ट को एक लीटर पानी में घोलकर पूरे पौधे पर हफ्ते में दस दिन में एक बार स्प्रे कर दें पत्तियों पर। साथ में आप मिट्टी में भी इसका जो लिक्विड हमने बनाया है इसे मिट्टी में भी दे सकते हैं, इससे पौधा आपका हेल्दी बना रहेगा। अब दोस्तों आ जाते हैं चौथे पॉइंट पे। देखिए क्या होता है कि सनबर्न बहुत, हीट बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से पत्तियां जल रही हैं। साथ में कुछ कीड़े होते हैं जो हमारी पत्तियों को इस प्रकार से देखिए खा लेते हैं और उनकी वजह से जो पत्ते होते हैं ये खराब हो जाते हैं। पत्तियों का हेल्दी होना बहुत ज़रूरी है। अगर पत्तियां हेल्दी नहीं होंगी तो पौधा अपना भोजन नहीं बना पाएगा, तो पौधा फिर सर्वाइव करना मुश्किल हो जाता है। इसलिए आपको ये चीज़ें देखते रहनी है कि पौधे में कोई प्रॉब्लम, कोई कीड़ा तो नहीं लग रहा है। अगर लग रहा है तो आपको उसके लिए किसी भी पेस्टिसाइड का, चाहे नीम ऑयल हो या फिर कोई भी होममेड पेस्टिसाइड हो जो आपके पास अवेलेबल हो, उसका हफ्ते में एक बार स्प्रे ज़रूर कर दें, जिससे कि कीड़े जो हैं वो पत्तियों को नुकसान ना पहुंचाएं, या फिर जो सनबर्न हो रहा है उसके लिए आपको पत्तियों को दिन में एक बार पानी से वॉश करना ज़रूरी है। तो पत्तियां हेल्दी बनी रहेंगी, वो पौधा अपना भोजन अच्छे से बनाएगा तो पौधा भी हेल्दी रहेगा। अब इसके बाद हम आ जाते हैं लास्ट लास्ट टॉपिक पे। लास्ट पॉइंट क्या है? वाटरिंग। दोस्तों गुलाब के पौधे में गर्मियों में जो मिट्टी है इसकी मैं आपको दिखाऊं, देखिए बहुत ही जल्दी ड्राई होती है और आपको गमले में जो मॉइस्ट है, मिट्टी को मॉइस्ट बना के रखना है। अगर मिट्टी ड्राई होगी तो रूट ड्राई होगा, रूट ड्राई होगा तो पौधे का ओवरऑल विकास बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा, पौधा खुद ब खुद ड्राई होने लग जाएगा। तो आपको चेक करते रहना है रेगुलर टाइम पे कि मॉर्निंग में अगर आपने वाटरिंग किया है, अगर ज़रूरत पड़े तो शाम को भी करें। गुलाब के पौधे में आप गर्मियों में, खास करके इस जून के महीने में देख लें कि अगर ज़रूरत पड़े, मिट्टी ड्राई हो रही है बहुत ही जल्दी तो आप दिन में दोनों टाइम वाटरिंग करें। अगर नहीं हो रही है, मॉइस्ट बना हुआ है तो एक टाइम अच्छे से वाटरिंग करना बहुत ही आवश्यक है। साथ में जब भी वाटरिंग करें तो पौधे को एक बार नहलाना ज़रूरी है। पूरी पत्तियों को पानी से वॉश कर दीजिए, जिससे कि जो हीट है वो पौधे की कम हो जाए और पत्तियाँ जो है सर्वाइव कर पाए, पौधा सर्वाइव कर पाए। ये कुछ पाँच ज़रूरी टॉपिक्स हैं जिनको आप अगर यूज़ प्रयोग में ले आते हैं अपने गुलाब के पौधे के लिए तो मई जून की गर्मी जो है इसमें आपका पौधा हेल्दी रहेगा और जैसे ही मानसून सीज़न स्टार्ट होगा, इसमें नई नई ग्रोथ स्टार्ट हो जाएँगी, पौधा वहाँ से रिकवर नहीं करेगा, आपका पौधा ऑलरेडी हेल्दी है और नई ग्रोथ आएगी और तत्काल उसमें फ्लावरिंग बड्स आपको देखने को मिलने लगेंगे। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।